वीडियो शुरू होने के पहले मैं आपको बता दें चाहता हूँ कि ये वीडियो जो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब इंगिया का पहला और एक मात्र ऐसा वीडियो है जिसमें किसी थैमोस्टिल फ्लास्क का 24 हावार कूलिंग टेस्ट किया गया है जिसमें आप सभी लोग ये जान सकें कि जो मेडिटरन थैमोस्टिल या चेलर की थैमोस्टिल फ्लास्क होती है तो जैसा कि जैसे कंपनी क्लेम करती है कि उनकी बोतल 24 गण के पानी को ठंडा या गर्म रह सकती है तो क्या उनका कहना सही है या गर्त है वो आज इस वीडियो में प्रूफ हो जाएगा तो आज का मेरा बोडिय पूरा देखिएगा और इस वीडियो से आपका थैमोस्टिल फ्लास्क के कूलिंग परफॉर्मेंस को लेकर सारा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा दोस्तो आज के टेस्ट के लिए मैं सेलो की बोडल का यूज किया जो कि एक पांसो एमिल और दूसरी एक हजार एमिल की है तो आप लग टारिम देख सकते हैं बार बत से ग्यार मिनट पांट अच्टूबर दिन का समय है ये तो ये पहला टेस्ट है तो मैंने फ्रामीटर को अपनी छोटी बोडल में लगा लिया है और इसमें तो मैंने पांट भरा है इस समय वह सीधा बर्फ के पिगलने के बाद का ठंडा पानी है जितना ठंडा मैक्समा पानी हो सकता है बर्फ के पिगलने के बाद सीधा वही पा तो अभी मैं आपको एक बाद फिर से अपनी बढ़ी बोटल के पानी का टेमप्रेचर चेक करा देता हूं जिसमें अभी मैंने सेम वही पानी भड़ा है तो छोटी बोटल में भड़ा है और इसका टेमप्रेचर है 8.9 तो हलका फुलका डिफेर्स आगा इसी थर्ममेटर के वज़े से तो अब हम लोग मिलते हैं रात के 6 बजे साम के 6 बजे तो इसे मैं साम के 6 बज के 15 में ठो रहे हैं और दिन वही 5 अक्टूबर का हैं अभी मैं अपनी थर्ममेटर निकालता हूं और अब टेमप्रेचर चेक कर बहुत ही कम टेमप्रेचर गिरा है तो अगर आप 6 घंटे के लिए कुस भड़ेंगे तो उसमें टेमप्रेचर ना के बढ़ाबर ही गिरेगा इस बोतल में तो बहुत अच्छी बात है आपके बारा बजे तो इस समय पानी को भाया हुए बारा घंटे हो चुके हैं आप लो जो चुके हैं और फिर सरना ट्रामेटर को निकालता हूँ और अपनी थोटी बोतल का ट्रामेटर चेकरता हूँ पानी को भड़े वोगे बारा घंटे हो चुके हैं जैसर कि मैंने आपको पहले भी बताया है तो उसमाओ बार घंटे में पानी का ट्रामेटर गिरा है वह 6 degrees centigrade बड़ी बोटल में कितना temperature आया है तो बड़ी बोटल में कितना temperature आया है बारा घंटों के बाद और अभी आपको temperature दिखा देता हूँ रात के बारा बजे बारा घंटे बाद बड़ी बोटल का temperature है बारा पॉइंट पांच जो कि बहुत एक कम गिरावत है अब हम मिलते हैं अगले दिन दुपाह के बारा बजे तो हमारे पानी को हो गए 24 घंटे आप लोग देख सकते हैं एक तो चोटी बोटल का तो टमपरेट्चर निकल कि आ रहा है तो चोटी बोटल का temperature है इस समय मैं होल्ड किया आप लोग उन्नीश त्यूरी स्टिगेट तो उन्नीश त्यूरी स्टिगेट के पानी का मतलब है उतना ठंडा पानी जितना आप पी सकते हैं ज्योंकि फ्रीज की बोटलों में नॉमली भरा होता है वो नीश डिगरी स्टिगेट का पानी ही होता है इसमें अभी आभी आपको मिलाने की ज़रूरत पर सकती है तो जो बड़ी बोटल का temperature निकल के आया है वो 16.5 डिगरी स्टिगेट निकल के आया तो बड़ी बोटल इस मामले में जीत गई जिसका temperature बहुत ही कम गिरा 8 डिगरी स्टिगेट temperature ही गिरा तो जोस्तों आप इस टेवल से अंधाजा लगा सकते हैं कि बोटल वाकरी में काफी अच्छी है कि इसमें अभी भी आपको नॉर्मल पानी मिला के पानी पीने की जवद पड़ेगी तो इसमें अपने अपने आधाव इस बोटल को 10% 10 नम्मा दूँगा क्योंकि इसने 24 गंटे तक बहुत ही अच्छा temperature बनाए रखा देखा जा तो यह एक बेस्ट परफॉर्मेंस था तो दोस्तों आपको मेरे वीजी अच्छा लगो तो लाइक करना अपपें दोस्तों के साथ वीडियो को सेड़ करना और फिचर में आने वाले वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्क्राइब करना हो कि आपको यहाँ ऐसे इंटेसिंग वीडियो मिलते रहेंगी तो आज क वेलेद नाय थान्स पर वाचिंग